ओम नमस्ते आप सभी को मैं दिलबाग आरिया महामंत्री घरोंडा आरिया समाज मेरे और से साधर प्रणा देखिए आरिया समाज घरोंडा यूट्यूब चैनल समय समय पर आप लोगों के बीच में अनेक आरेक जगत के विद्वानों भजनों उपदेशकों अन्य लोगों को आपके बीच लाने का काम करता रहा है और निरंतर यह करम जारी है आज हमारे बीच में आरिया जगत की परशिद भजनोंप देशी का बहन संगीता आरिया जी हमारे कारियल्य में विराजमान है तो सबसे पहले बहन जी आपका स्वागत है अभिनंदन है आपका धन्यवाद ओम नमस्ते आप सभी बहुत ही सजग रूप से अगरिम पंक्ती में खड़े होकर के बैदिक सिध्धानतों के प्रेचार प्रसार हेतू निष्ठा लगन इमानदारी के साथ में कारी करते हैं उसके लिए आप बार बार शुबकामनाओं के लिए प्रेरि ये उत्साहा ये उमंग ऐसे ही आरिय समाज घरोंडा के युवाओं के अंदर हमारे भ्राता जो मंत्री हैं आरिय समाज के शरी दिलबाग जी आपके अंदर इसी प्रिकार से बनी रहे बहन संगीत आरिय एक ऐसी सक्सियत है आरिय जगत की परमेशवर ने बहन जी को वानी में वो मिठास वो मदूरता वो तेज दिया है जो हर किसी के पास नहीं होता बहन जी को एक बार कोई यदी शरोता सुन लेता है तो बार-बार बहन संगीता को सुनने का मन करता है तो बहन जी मैं सबसे पहले आप से पूछना चाहूंगा कि ये जो भजनोप देशी का बनने का विचार कब आया मन में कभी एकांत में बैठ करके इस विशे पर मैंने विचार नहीं किया क्योंकि सोभागे शाली हूं मैं इसलिए कह रही हूं ये बात विरासत में मुझे आरिये समाज मिला है जब मेरा जनम हुआ तो आरिये समाजी परिवार में जनम हुआ दादी और दादा आरिये समाजी थे दादी पडोस में महले में गाउं में यज्ज किया करती थी और वेद पढ़ा करती थी तो उन्ही से प्रेरित होकर के बच्चे थे उस समय इतनी जानकारी नहीं थी लेकिन अच्छा लगता था उनके पास बैठ करके उनको सुनना उनकी बातों को सुन करके फिर उन पर चलना फिर उन्ही के बाद में आप परिचित होंगे सोनी पत्से संतोष आरिया जी वो मेरी बुआ जी हैं जब उन्होंने आरिय समाज के लिए कारिय किया उन्ही के पास मुझे भी दो वर्ष लगभग रहने का उसर मिला और तभी से पोन रूप से लगभग पंद्रे वर्ष हो गए स्वतंत्र रूप से आरिय समाज के वैदिक मंच पर वैदिक सिध्धानतों का प्रिचार प्रिसार कर पा रही हूं अपने आपको सोभागे शाली मानती हूं मरशी स्वामी द्यानंद जी ने जो प्रियास किया था नारी के लिए जो वकालत की थी नारी के लिए आज वहाँ एक छोटी सी आहुती के रूप में अपनिवानी के माध्यम से रिशी द्यानंद के उपकारों का वर्नन में कर पाऊं ऐसी भावना लिये हुए समाज में आप लोगों के सहयोग से और सनेह से आगे बढ़नी का वसर मिलता है इसी लिए पुनहे आरिये समाज घरोंडा और पुनहे यहां की पूरी टीम धन्यवाद की पात्र है बेन जी जब हम किसी भी फिल्ड में कारिया करते हैं तो ने को चुनोतियों का सामना करना पड़ता है आप नबिये भी आज से 15 साल पहले यदि भजनोप देशिका के रूप में कारिया करना शुरू किया तो कुछ चुनोतियां आपके सामने भी आई चुनोतियां तो मैं समझती हूँ आप किसी भी कारिये को करने के लिए निकलेंगे तो हर कारिये में आती है हमें संसार में लगता है कि जो माताईं हमारे घरों में भोजन बनाती है वो सबसे सरल कारिये होता है पर यदि आप उस कारिये में भी जाकर के देखे तो चुनोतियों का सामना वहाँ पर भी करना पड़ता है बस मेरा इतना ही मानना है हम महरिशी स्वामी द्यानन जी के सिपाही है हमारा ध्यान चुनोतियों पर नहे रह करके पुरशार्थी बन करके कारिय छमता के आधार पर आगे बढ़ने की तरफ होना चाहिए अर्थात जो आरिये समाज चाहता है आरिये समाज की गतिविधी आरिये समाज के सिध्धानत ये है कि अंधेरा कितना है इस पर हमारा ध्यान ना हो अंधेरा कैसे हटाए इस पर हमारा ध्यान ना हो बलकि हमारा कारिय दिये जलाने का होना चाहिए और जब दिये हम जलाएंगे तो अंधिरा अपने आप समाप्त हो जाएगा चुनोतियों का सामना करते हुए यदि हम कारिय करते हैं तो निशित रूप से मैं समझती हूँ रिशीद आनंद और वैदिक सिध्धानतों के प्रचार प्रसार को एक आहुती हम प्रदान कर सकते हैं तो आज कल संगीता अरिया जी का समय इतना वैस्त है कि अरिया समाजों को समय भी नहीं मिल पाता कि एक-एक साल पहले ही संगीता जी के कारिय करम पहले से ही तै कर लिए जाते हैं और उसी के तहट आगे पर चार का कारिया चलता है तो कभी ऐसा भी महसूस होता है कि सारा दिन कारिया लगे रहते हैं लगे रहते हैं कुछ आराम भी हो जाए कभी ऐसा मन में परशन आया कि कुछ थोड़ा रुका जाए अब तो ऐसी आदत ही नहीं रही बल्कि जो समय हमारे पास खाली होता है उस समय ऐसा महसूस होता है कि समय बरबाद हो रहा है इस समय का अगर लाब हम उठाते सदप्योग कर पाते तो कितना अच्छा होता और मैं फिर से ये श्रे महरशी स्वामी द्यानन जी को ही दूँगी प्रिकार का कोई काम आकर के नहीं सता था तो रिशी ने कहा था कि काम से ही कभी फुरसत नहीं मिली कि जो किसी प्रिकार का काम आने का आकर के सताने का प्रियास करें उनके अनुयाई हैं इसलिए जब पुरशार्त करते हैं और पुरशार्त के बाद फल मिलता है तो एक अभव होता है और जो समय किसी दिन यदी किसी कारणवर्ष कुछ स्वाध्याई या कुछ प्रिचार या प्रिसार नहीं कर पाते तो निश्यत रूप से ऐसा आभास होता है कि ये समय बरबाद हुआ और पुनेह ये समय लोट करके नहीं आएगा बस यही धारना हमारे समस्त आरियों के अंदर हो और जिनके अंदर है आप सभी जानते हैं देखने को मिलता है आरिये समाज घरोंडा के द्वारा हमारे युवा हमारे बुजर्ग पदादीकारी प्रते एक दिन का सदप्योग करते हैं कहीं यज्ज के माध्यम से कहीं गाउं में कहीं शहर में कहीं घरो में या किसी प्रकार का अंदोलन लेकर के चलते हैं तो आप जैसे लोगों को देख करके भी हमें प्रेणा मिलती है उत्सहा बढ़ता है कि जब आरिये समाज वो संस्था है जो कारिये करने की प्रेणा देती है पुर्शार्थ करने की प्रेणा देती है इसलिए ऐसा कभी करना चाहिए और यही मैं आप सबसे भी कहती हूं कि हमें समय का हमेशा सद्ध प्योग करना चाहिए बहुत अच्छी बात भेंजी ने बताई कि महर्शी श्वामी द्यानन सर्श्वती जी ने महिलाओं को जो सम्मान दिया महिलाओं को जो अधिकार दिया उसकी जितना भी वर संगीता हर कोई संगीता बनना चाहती है कि मैं भी इस तरह से कभी प्रस्तुति दूँ तो ऐसी लड़कियों को जो की शेत्र में आना चाहती हैं उन्हें आप क्या प्रामर्श करेंगे मैं उनको यही प्रेणा देना चाहूंगी कि संसार में कोई भी कारिय असंभव नहीं है बस अवश्चक्ता है तो उसकी प्रिष्ट भुमी को जानने की अवश्चक्ता है सही निर्देश, सही दिशामार्ग मिलने की अवश्यक्ता है यदि वास्तविक रूप में उन बेटियों के अंदर एक उत्साहा है, उमंग है, लगन है तो निशित रूप से मैं हर प्रकार से तयार हूँ भजन आदी के रूप से या हार्मोनिम आदी के रूप से जैसे भी मैं उनकी साहता करसों को उस प्रकार की साहता भी मैं देने के लिए तयार हूँ लेकिन मैं यही प्रेणा उनको देना चाहूँगी कि केवल बनावट के लिए, सजावट के लिए आरिये समाज का मंच नहीं है संसार में आप देखते हैं मंचों की कमी नहीं है और अन्य मंचों पर धनकी भी कोई कमी नहीं है यदि केवल बनावट, सजावट और धनकी ही दृष्टी से आपको मंचों पर कारिये करना है तो फिर आरिये समाज के वैदिक मंच पर शायद हो सकता है आपको सफलता ना मिले हाँ त्याग की प्रवर्ती लेकर के, सिद्धान्तों के प्रती एक्टीस लेकर के, रिशी द्यानन्द जी के प्रती एक स्रदांजली समर्पित भाव से लेकर के यदि आप इस मंच पर आते हैं तो ऐसा नहीं कि यह मंच हमें कुछ नहीं देता आरिये समाज के वैदिक मंच पर पद भी मिलता है, सम्मान भी मिलता है, यश और प्रतिष्ठा भी मिलती है और मैं कह दूँ, अगर संतुष्टी आपको है अपने पुर्शार्त से, तो बोलो धन भी मिलता है अगर आपको वास्तविक रोप से सही अर्थों में संसार का उपकार करना है, तो आरिये समाज के वैदिक मंच से अलग आपके लिए कोई भी दूसरा उपाई नहीं हो सकता और यदि सजावट बनावट और धन या भोतिकता की चकाचोन चाहिए, तो फिर आरिये समाज के वैदिक मंच पर आने का कोई ओचिते नहीं है बहुत बहुत धन्यवाद बेन संगीत आरिया जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, हमारे भ्राता श्री दिलबाग जी, आरिये समाज के जो मंत्री है और एक बहुत अच्छी सोच आपने विचारधारा के साथ लेकर के आए, सोशल मीडिया का जमाना है हम बहुत कारिये करते हैं, आरिये समाज के जो लोग है लेकिन मेडिया के मामले में हम थोड़ा पिछड़े हुए थे आपने यूटूब चैनल के माध्यम से, आपने अन्य जितने भी अमारे पास माध्यम है फेस्बूक, टेलिग्राम, आदि के माध्यम से, वैदिक सिद्धानतों को फैलाने का जो बीडा उठाया है जो टीस लेकर के चले हैं, निश्यत रूप से इसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और एक दिन आने वाले समय में, आरिये समाज घरोंडा योटूब चैनल नंबर एक पर अपने कारियों के लिए जाना जाएगा ये शुब कामनाई हमारी ओर से हैं, और पुने हम आप सभी का धन्यवाद करते हैं, ओम शान्ति धन्यवाद भेन संगीतारिया जी, मैं एक बार फिर आप सभी से अनरोध करूँगा कि आरेयस माज घरोंडा का यूटूब चैनल आपके लिए वैदिक जगत की अनेको गतिवी दिया आपके सामने बार बार लेकर इसी तरह से आता रहेगा मैं निविदन करूँगा कि आप इस चैनल को सबस्क्राइब करें और सेर करें